कभी आपने गौर फरमाया कि इतने सारे ऑयल हैं, सभी बॉटल में आते हैं, ये कैप्सूल में क्यों आता है? तीन रुपए के इस कैप्सूल की कीमत तुम क्या जानो रमेश बाबू? अभी भी होते क्या रमेश नाम के लोग? नीचे लिखकर बताना जरा। इस तीन रुपए के कैप्सूल से आप अपने हेयर फॉल को कंट्रोल कर सकते हैं, आप अपने हेयर ब्रेकेज को रोक सकते हैं, अगर आपके बालों में फ्रिज है उसको क्योर कर सकते हैं, और तो और अगर आपके बालों में किसी भी प्रकार की अनमैनेजेबिलिटी है इसको भी फिक्स कर सकते हैं। तीन रुपए, जी हाँ, मात्र तीन रुपए की कैप्सूल से है। बाल डैमेज हो चुके हैं, बहुत डैमेज हो चुके हैं, बर्दाश्त से बाहर डैमेज हो चुके हैं, तो कहीं क्यों जाना भाई, यही आना था। बिल्कुल सही वीडियो पर लैंड किया है, आज यही बात होने वाली है, तो ध्यान से सुनिए, समझिए और एग्जीक्यूट कीजिए और बस खुश हो जाइए। आइए बात करते हैं क्या करना है। बादल बिजली चंदन पानी जैसा अपना प्यार लेना होगा, जन्म हमें कई कई बार। जी हाँ, कई बार जन्म लेना पड़ेगा आपको ये बताने के लिए कि आप सभी कितने प्यारे हैं। A very warm welcome to my entire family on their own channel जिसका नाम है प्रीति प्रेरणा। अगर आप चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि देखिए मैं अपने परिवार के लिए खूब सारे गाने गाती हूँ, उन्हें बहुत सारी डीआईवाई रेमेडीज बताती हूँ, उनसे इंटरेक्शंस करती हूँ, हम लोग बहुत खुश रहते हैं। सेल्फ लव की नई परिभाषा लिख रहे हैं, तो आप भी हमारे साथ लिखना चाहते हैं तो नीचे जो लाल रंग का बटन है उसे क्लिक कर दीजिए, उसके बगल में एक बेल आइकन है उसे भी क्लिक कर दीजिए एंड बस हो गए आप हमारा हिस्सा। है कि नहीं कितना ईजी। आज के वीडियो में सबसे पहले तो एवरीबडी प्लीज एक्सक्यूज मी, मेरी शक्ल और मेरी आवाज़ दोनों ही थोड़ा सा कोल्ड से ग्रसित हैं। कौनो चिंता की बात नहीं है, हम, हम बिल्कुल बढ़िया हैं, दुरुस्त हैं, आपके सामने वीडियो बना रहे हैं। थोड़ा सा कोल्ड हो गया, ऊपर नीचे इतना चलता है, सो I am absolutely fine. आज के वीडियो में मैं आप सभी के साथ बात करने के लिए आई हूँ about vitamin E for your hair. परसों मैंने आप लोगों के साथ विटामिन ई आपकी स्किन के लिए शेयर किया था, जो कि कमाल का रिजल्ट आप लोगों ने दिखाया है कि भैया बहुत ज़्यादा आप लोगों ने उसको प्यार दिया। आज मैं आपसे बात कर रही हूँ कि इसी विटामिन ई ऑयल का इस्तेमाल आप अपने बालों के लिए कैसे कर सकते हैं। And believe me, hair loss, frizzy hair, unmanageable hair, बालों की कोई भी समस्या क्यों ना हो, vitamin E could be the possible reason. इसकी डेफिशिएंसी भी इतनी ज़्यादा परेशान करती है और जब ये सही मात्रा में आपकी बॉडी में होता है तो आपके बालों को इतना चमकदार कर देती है कि आपको किसी कंडीशनर की आवश्यकता नहीं पड़ती। तो करते हैं बात अबाउट विटामिन ई, लेकिन ध्यान से सुनिए, समझिए, जैसा बताया जा रहा है एग्जैक्टली वैसे ही एग्जीक्यूट कीजिए and you are bound to be very happy about your hair. चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आप सभी को रिवीजन करा दूं और ये याद दिला दूं कि विटामिन ई ऑयल एक गजब का एंटीऑक्सीडेंट है जो कि आपके सेल्स को, चाहे वो स्किन का है चाहे वो बाल का है, उसको ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस से प्रोटेक्ट करता है। यानी कि ऑक्सीजन के कॉन्टैक्ट में आने से उसकी जो एजिंग प्रोसेस है उसको सप्रेस करता है।
आपने तो कहा था कि जब बाल की उम्र हो जाती है तो उसका गिरना बहुत आवश्यक है। जी बिल्कुल आवश्यक है, लेकिन मैंने कहा था कि जब उम्र हो जाए, उम्र से पहले अगर आपके बाल गिर जाते हैं, आपके एक बाल की उम्र होती है आठ साल, यानी कि एक फॉलिकल जो उगना शुरू होता है वो आठ साल तक ग्रो करता है अगर आप उसकी सही तरह से देखभाल करते हैं तो, नहीं तो आपका वो बाल दो साल में भी गिर सकता है। उसके बाद एक लंबा सा ब्रेक आपके फॉलिकल लेते हैं और फिर दोबारा से उगने की प्रक्रिया स्टार्ट होती है। तो आप नहीं चाहेंगे कि ये प्रक्रिया में ही आप वेट करते रहें कि नए फॉलिकल आए। उसी बाल को आपको अच्छा एनवायरनमेंट देना है, एक बैरियर उसके आसपास रखना है, उसे ग्लॉसियर भी बना के रखना है और भी बहुत अच्छे से उसकी you know जो भी उसका एनवायरनमेंट है उसको साफ सुथरा रखना है। अगर आपके शरीर में विटामिन E की डेफिशिएंसी है तो आपके बालों का फ्रिजी होना, ड्राई होना, डैमेज दिखना ये बहुत ही लाजमी है। इसमें आपको सरप्राइज होने की कतई आवश्यकता नहीं है। इसीलिए अपनी डाइट में विटामिन E का ख्याल रखना आपके लिए बहुत आवश्यक है। मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी आपके साथ डिस्कस किया था कि अगर आप अपनी डाइट से विटामिन E कंप्लीट नहीं कर पा रहे हैं तो आप विटामिन E की जो कैप्सूल होती है, जी हाँ यही वाली जो कैप्सूल मैंने अभी आपके साथ डिस्कस की है, इसी कैप्सूल का इस्तेमाल आप कर सकते हैं खाने के लिए। ब्रेकफास्ट के बाद एक टैबलेट 400 मिलीग्राम की आप ले सकते हैं। इसके कोई एज सच साइड इफेक्ट्स नहीं है, लेकिन रोज मत खाते रहिए, हफ्ते में दो बार या तीन बार is absolutely fine. Otherwise you can consult your doctor also, वो आपको एग्जैक्टली you know prescribe कर देंगे कौन सी वाली विटामिन E और किस मात्रा में आपको लेनी है। अगर आप अपनी डाइट में सही मात्रा में विटामिन E ले रहे हैं तो बहुत कम चांसेस हैं कि आपको हेयर लॉस हो या आपके बाल डैमेज लगे। लेकिन अगर आप सही मात्रा में डाइट ले रहे हैं, आप सप्लीमेंट्स भी ले रहे हैं और फिर भी आपको डैमेज है, तो आपको साथ साथ यानी कि विटामिन E कंज्यूम करने के साथ साथ एक प्रैक्टिस अपने लिए शुरू करनी है। दैट वुड बी आप नहाने से एग्जैक्टली पंद्रह मिनट पहले, जी हाँ मात्र पंद्रह मिनट का एप्लीकेशन है और उसके बाद आपको अपना सर धो लेना है। क्या करना है? स्टेप नंबर वन, आपको अपने बालों को अच्छे से सुलझाना है। अगर आप सिर्फ हेयर लॉस के लिए कर रहे हैं और जड़ों पर काम करना चाहते हैं तो आप सिर्फ ऊपर के बाल सुलझा लीजिए, which is not a good practice. आपको पूरे बाल सुलझाने चाहिए, लेकिन फिर भी अभी सर धोना है, we are not very comfortable, तो फिर ठीक है आप सिर्फ ऊपर के बाल सुलझा लीजिए, पार्टिशन करते जाइए और विटामिन E का जो कैप्सूल होता है, जी हाँ अभी जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया यही वाला इवियन का जो कैप्सूल है, ये कैप्सूल आपको लेना है, इसे हल्का सा प्रिक करना है, खोलना है, मतलब हमें ऑयल कंटेंट चाहिए, और थोड़ा थोड़ा आप उस पूरी मांग जो आपने निकाली है, पार्टीशन किया है, आप रूट्स पर इसको लगा लेंगे। नाउ नंबर वन, ये इतना थिक होता है just like castor oil. Castor oil कैसा होता है? बहुत थिक होता है, ये भी एग्जैक्टली वैसा ही है। तो आप डॉट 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 पूरी मांग में लगा के जस्ट टच करेंगे अपने हाथ से तो वो अपने आप ही फैल जाएगा, राइट। इसके बाद आप दूसरा पार्टीशन करेंगे, उसमें भी आप सेम चीज रिपीट, ये आप पूरे बालों के लिए करेंगे। टाइम कंज्यूमिंग है, बाल रोकने हैं ना हेयर लॉस, तो इतना करना पड़ेगा। आप पीछे के बालों में भी प्रॉपरली कीजिए, आप रैंडमाइज कर सकते हैं, लेकिन हाँ थोड़े क्लोजर क्लोजर आप कर लीजिए। एंड उसके बाद बहुत ही सॉफ्ट हैंड से मालिश नहीं करनी है। अब वो वाला वक्त नहीं है हमारी दादी नानी वाला कि जम के दादी नानी करती थी ना मालिश, कि जो हल्के बाल हैं वो निकल जाएँगे, उसकी जगह पे फिर अच्छे वाले बाल आएँगे। करती थी किसी की दादी नानी ऐसी चंपी? तो वो वाली चंपी हमें नहीं करनी है। हमें बहुत ही जेंटल हैंड्स के साथ ये सारा का सारा ऑयल कंटेंट अपने सारी के सारी स्कैल्प को देना है। बहुत ही रफली लगाइए, कोई ज़रूरत नहीं आपको प्रिसाइजली एक एक बाल को दिखाने की। जस्ट आप रैंडमली इसको लगा लीजिए, हल्के हल्के हाथों से थोड़ा सा मसाज कर लीजिए, बालों को बाँध दीजिए। कंघी करने की कोशिश इस टाइम पर बिल्कुल मत कीजिए, क्योंकि आपके बालों में थोड़ा सा भी फ्रिक्शन हुआ, बाल कमज़ोर हैं, टूट जाएँगे, फिर आप बोलेंगे हाय तौबा ये क्या हो गया, अब तो गए सारे बाल। तो टेंशन वाली कोई बात नहीं है, थिक ऑयल है, हल्का सा फ्रिक्शन होगा तो बाल निकल सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। एप्लीकेशन करने में आपको पाँच मिनट लग जाएँगे और इसके बाद आप अपने बालों को बंधा रहने देंगे दस मिनट के लिए। मात्र पंद्रह मिनट की एक्सरसाइज है और इसके बाद आप अपने बालों को धो लेंगे। कभी आपने गौर फरमाया कि इतने सारे ऑयल हैं, सभी बॉटल में आते हैं, ये कैप्सूल में क्यों आता है? इसीलिए आता है क्योंकि जो vitamin E oil होता है वो ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आते ही खुद ऑक्सीडाइज हो जाता है। अब आप बोलेंगे कि खुद ऑक्सीडाइज हो जाता है, हमें क्या प्रोटेक्ट करेगा? देखिए Vitamin E एक गजब का एंटीऑक्सीडेंट है, लेकिन क्योंकि ये ऑक्सीडाइज हो जाता है इसीलिए बहुत कम मात्रा में आता है और जब आपको एप्लीकेशन करना है सिर्फ उसी समय के लिए आपको दिया जाता है। ऑक्सीडेशन जल्दी होता है, इसका ये मतलब नहीं है कि पंद्रह मिनट में ऑक्सीडाइज हो जाएगा, इतना नहीं है, लेकिन हाँ ऑक्सीडाइज हो जाता है, इसीलिए हम इसका एकदम you know concentrated usage कर रहे हैं। और अपने पूरे स्कैल्प को देने के बाद पंद्रह मिनट बाद आप अपना हेड वॉश कर लेंगे नॉर्मल शैम्पू से। मैं कंडीशनर्स के खिलाफ हो चुकी हूँ अब, क्योंकि मैंने देख लिया इनका कोई यूज़ नहीं है आपके बालों में, आपके बाल वैसे ही काफ़ी अच्छे हो जाते हैं। तो आप अगर कंफर्टेबल हैं विदाउट कंडीशनर तो गो फॉर इट, अदरवाइज आप कंडीशनर भी कर सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। बट मैं हमेशा कहती हूँ कि जब भी रेमेडी फॉलो कर रहे हो ना, कंडीशनर वगैरह से दूर ही रहो, क्योंकि ये तो शेयर बिल्कुल you know chemical है और कुछ है ही नहीं इनमें, तो जितना हो सके दूर। तो हो गया हेयर लॉस के लिए। अब बात करते हैं अगर आपके बालों में बहुत ज़्यादा डैमेज है, बहुत ज़्यादा डल दिखते हैं, आपके बालों में फ्रिज रहता है, तब आपको क्या करना है। देखिए फ्रिज का सबसे इंपॉर्टेंट रीज़न होता है कि आपके जो बाल है ना, या तो उनमें स्प्लिट एंड्स आ गया है या फिर आपके जो बाल हैं उनके क्यूटिकल्स ओपन हो गए हैं। मैंने आपको बहुत डिटेल में समझाया था लो पोरोसिटी क्या होती है, कैसे कैसे काम होते हैं। तो एग्जैक्टली वही चीज़ यहाँ पर है, आपके जब क्यूटिकल्स ओपन हो जाते हैं तो बाल बिल्कुल अनमैनेजेबल से हो जाते हैं। तब क्या करते हैं, तब हम इसी Vitamin E oil को किसी कैरियर ऑयल के साथ इस्तेमाल करते हैं। अब कैरियर ऑयल क्या हुआ? कैरियर ऑयल वो ऑयल हुआ जो कि इसकी थिकनेस को थोड़ा कम करता है नंबर वन, और इसको बहुत ही इजीली कैरी करता है आपके रूट्स तक, ताकि you know इसकी पोटेंसी वहां तक बहुत अच्छे से मेंटेन रहे।
कौन कौन से ऑयल्स इस्तेमाल हो सकते हैं एज अ कैरियर ऑयल? आप यूज़ कर सकते हैं Coconut Oil, आप यूज़ कर सकते हैं ऑलिव ऑयल, आप यूज़ कर सकते हैं ALMOND OIL, या फिर आप यूज़ कर सकते हैं Castor Oil. देखिए Castor Oil ऑलरेडी काफ़ी थिक होता है, उसमें आप एक और थिक ऑयल डालेंगे, फिर इसको आप हल्का सा गुनगुना करेंगे, तब ये वर्केबल होता है। लेकिन धोने में फिर से आप लोग कहेंगे कि भैया नहीं, तो Castor Oil अवॉइड कर सकते हैं इनिशियली। आप तीन फ्रूट बेस्ड और लाइटर ऑयल्स हैं, इनका इस्तेमाल कर लीजिए और आप इसको अच्छे से जब जो भी ऑयल आप ले रहे हैं, आप एक कटोरी में उतना ले लीजिए जितनी एप्लीकेशन आपको करनी है। और इसमें एक कैप्सूल Vitamin E हर बार, जितनी बार ऑयलिंग करेंगे उतनी बार ले लीजिए, अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिए। हो सके तो 10 सेकंड के लिए अवन में घुमा लीजिए, नहीं है अवन कोई बात नहीं, डबल बॉयलर मेथड से हीट कर सकते हैं तो वो कर लीजिए, वो भी नहीं कर सकते कोई प्रॉब्लम नहीं, अच्छे से हाथ से इसको अच्छे से मिक्स कीजिए कि थोड़ी हीट प्रोड्यूस हो और ये बहुत ही आसानी से फ्यूज हो जाएगा। And then you apply it on your lengths. Now जब आप अपनी लेंथ पर इसका एप्लीकेशन करते हैं ना, बिलीव मी, आपके बालों को पता चल जाता है कैसे रहना चाहिए। कभी-कभी बाल भूल जाते हैं ना पोल्यूशन से, डर्ट से, आप जो इतना अच्छे से केयर करते हैं, कंघी करते हैं खींच खींच के, तो हो ही जाता है, बट इट्स ओके। जब आप इसको लगाएँगे आपके बाल इतना काम फील करेंगे, इतना कॉम्पोज कि भाई वाह, कि आप इसके ऊपर कंघी भी कर सकते हैं। मैंने तो की थी भैया, लेकिन जो लोग डाइसी हैं, हम नहीं कर सकते, बाल टूट जाते हैं, ये वो मत करना गुरुदेव, कतई मत करना, क्योंकि डाउट के साथ जो काम करोगे वो तो डेफिनेटली होगा। तो इसीलिए डाउट के बिना सारे कारज करने और उसके बाद पूरे बालों में अच्छे से पूरी लेंथ पे, एंड्स पे अच्छे से लगा लीजिए। जब बाल अच्छे से हैप्पीली कवर्ड हो जाएं, उसके बाद बालों को अच्छे से बांध कर रख दीजिए। अगर आपके हेयर लाइन में परेशानी है, बहुत सारे लोगों का हेयर लाइन पीछे जाता जा रहा है, यू नो, फोरहेड बड़ा होता जा रहा है, वो पहली स्टेज होती है टकले होने की, तो अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो आप Vitamin E कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म में लीजिए और आप अपनी पूरी की पूरी हेयर लाइन में लगा लीजिए। देखिए for the purpose of executing, like आप लोगों को दिखाने के लिए, एग्जिबिट करने के लिए मैंने यहाँ पर सारी चीज़ें एक ही दिन में की है। आपको नहीं करनी है सारी चीज़ें एक दिन में, एक ही तरीका अपनाएँगे और उसको फॉलो करेंगे। समझ में आया? अगर सिर्फ हेयर लॉस हो रहा है तो सिर्फ कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म में रूट्स पे लगाइए। अगर आपको फ्रिज हो रहा है तो आप इस तरीके से कैरियर ऑयल के साथ लगाएँगे। I hope I am clear to everybody. कोई भी डाउट हो तो नीचे लिख लेना, उटपटांग चीजें अपने लिए मत करना, right. Number three, Aloe Vera Gel के साथ। देखिए अगर आपके बालों में बहुत ड्राइनेस है, मतलब हाथ लगाने पे ऐसा लग रहा है कि भैया झाड़ू को हाथ लगा लिया या फिर किसी के मुंह पे चोटी पड़ जाए तो छिल जाता है, ऐसा कुछ सीन है, बालों में इतना डैमेज है, तो आप लोगों को लेना है Aloe Vera Gel. अगर घर वाला है, लीफ से आपने एक्सट्रैक्ट किया है तो हैंड ब्लेंडर से आपको ब्लेंड करना पड़ेगा, अदरवाइज आप नहीं कर पाएंगे।
अदरवाइज आप मार्केट बेस्ड दो बड़े चम्मच एलोवेरा जेल ले लीजिए, इसमें आप एक कैप्सूल डाल लीजिए विटामिन E ऑयल का कंटेंट 400 मिलीग्राम एंड इसको अच्छे से ब्लेंड कीजिए। जब आप अच्छे से ब्लेंड करेंगे ना तो ये एकदम सफ़ेद हो जाएगा, जैसा कि आपको दिख रहा होगा। And this is the magical cream जो आपको अपने बालों में लगानी है। प्रॉपरली अपने स्कैल्प पर भी लगाएंगे, अपनी लेंथ्स पर भी लगाएंगे और अच्छे से बंद करके 15 मिनट के लिए रहने देंगे और उसके बाद हेड वॉश कर लेंगे। आपने जो कैरियर ऑयल के साथ लगाया था वो आप तीन से चार घंटे भी अपने बालों में लगा रहने दे सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। और ये जो तरीका है एलोवेरा प्लस ये, ये आप आधे घंटे के लिए अपने बालों में रहने देंगे एंड उसके बाद आप अपना हेड वॉश कर लेंगे नॉर्मल शैम्पू से and you are going to be really happy. Method number four उन लोगों के लिए है जिनके बालों में बहुत ही ज़्यादा डैमेज है, मतलब बर्दाश्त से बाहर है, हमसे ना हो पाई ऐसे बालों के लिए कुछ भी, मतलब वो वाला सीन है। तो आप लोगों को प्रिपेयर करना है फ्लैक्स सीड्स जेल। मेरी पूरी जनता जानती है कैसे प्रिपेयर करना है। अलसी के बीज लेके आने हैं, एक पैन में लेना है, पानी लेना है, हीट करना है एंड स्ट्रेन कर लेना है, तो जेल में तब्दील हो जाएगा। जब ये हल्का गुनगुना हो, इसी समय आप इसमें दो, अ, विटामिन E कैप्सूल्स डाल लीजिए, अच्छे से फेंट लीजिए। हैंड ब्लेंडर है तो हैंड ब्लेंडर से, मिक्सी है तो मिक्सी से अच्छे से ब्लेंड करने के बाद इसको अपने बालों में लगा लीजिए, आधा घंटा रहने दीजिए, फिर हेड वॉश कर लीजिए। जी हाँ, शैम्पू करना है। और शैम्पू करने के बाद ये चीज़ आपको रिपीट करनी है अप्रॉक्सीमेटली तीन से चार बार, यानी कि पूरा महीना भर, हफ्ते में एक बार आपको ट्राई करना है and you would see the change. अगर आप बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंसी करना चाहते हैं तो हफ्ते में दो बार भी कर सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। ये बहुत ही सेफ रेमेडी है, कोई साइड इफेक्ट नहीं है। विटामिन E का जो सेवन आप कर रहे हैं बस उसी का ध्यान रखना है कि वो बहुत ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। एप्लीकेशन आप कर सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। एंड ये थे वो चार तरीके जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती थी आपके हेयर लॉस के लिए, फ्रिजीनेस के लिए, मैनेजेबिलिटी के लिए, आपके बालों में जो डलनेस, जो डैमेज दिखता है उसको फिक्स करने के लिए। I am pretty sure आपको कुछ ना कुछ आइडिया आ चुका है कि कैसे मैं अपने बालों के लिए इसको इस्तेमाल करूंगा या करूंगी। जी हाँ, सब इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। क्या बच्चों के बालों में कर सकते हैं? कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। एंड, uh, एक चीज़ बता दूं, इसकी स्मेल निहायती वाहियात होती है, मतलब बहुत ही गंदी स्मेल होती है। तो पहले ही बता रही हूँ, बाद में मत बोलना आपने बताया नहीं, हमने ऐसे ही लगा लिया। तो इसको उसी दिन लगाइएगा जिस दिन छुट्टी है, आराम से बालों में लगा के रहने दीजिएगा एंड देन वॉश ऑफ। मतलब सीधा इसको कॉन्सेंट्रेटेड लगा के बाहर जाने की गलती कदापि मत कीजिएगा, जिस काम से जा रहे हैं वो नहीं करेंगे वो लोग। <laughs> सो प्लीज़ इसको अच्छे से अपने बालों में लगाइए, इस्तेमाल कीजिए and make the most out of this amazing thing for your hair. आशा करती हूँ मेरे परिवार को ये रेमेडी समझ में आई है और वो इसका इस्तेमाल ज़रूर करेंगे और अपने ब्यूटीफुल से रिजल्ट्स आके हम सबके साथ शेयर करेंगे। मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में with something magical for you. तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। करवा चौथ आ रहा है, उसकी तैयारी शुरू कर दीजिए। मैं भी शुरू करने वाली हूँ, हो सका तो आपके साथ शेयर करूँगी।
Otherwise a very happy Karva Chauth to all the beautiful ladies out there जिसको सेलिब्रेट कर रही हैं। मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में with something magical for you. तब तक के लिए बहुत सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए, बहुत सारा रिपीट कर दिया, बाय। अच्छा, मैंने वापस से ऑन किया ये बोलने के लिए, लाइक करना भूल जा रहे हैं भाई, क्या हो गया? लाइक कीजिए, लाइक करना ज़रूरी होता है। Like it my family.